मदुर भाई अपने बिस्तर से उठे, उनके सीने में दर्द हो रहा था अपने घर के बैठक वाले रूम में नजर डाली तो देखा, पूरा परिवार अपने मोबाईल में मश्कूल था सभी के सर नीचे के और जुके हुए थे उन्होंने अपनी पत्नी को आवाज लगाई और कहा कि सुनो सीनी में दर्द हो रहा है, मैं डॉक्टर को दिखा कर आता हूँ पत्नी ने भी अपना सर उसी तरफ रखा और कहा ठीक है ध्यान से जाना, समल के जाना, और कोई जरूरत हो तो कॉल कर देना मदुर भाई, टू वीलर की चाबी लेके पार्किंग की ओर चले और टू वीलर चालो ही नहीं हो रहा था इतने में उनके घर में काम करने वाला रमिश, वो आया, साइकल को पार्क करते हुए स्टैंड पे चढ़ा ही रहा था कि उसने मदुर भाई की ओर देखा और कहा, साइब आप पसीने से तरबतर लग रहे हो, आपकी तबह ठीक नहीं लग रही मदुर भाई ने कहा, तबी तो डॉक्टर के पास जा रहा हूँ, अस्पताल की ओर चला हूँ रमेश ने कहा, अकेले जा रहे हैं, उसने फटा-फट से टुवीलर की चाबी ली, उसे किक स्टार्ट करते हुए, कहा कि साहब पीछे बैच जाओ, मैं आपको ले चलता हूँ जैसी इस्पताल पहुँचे तो अंदर दौड कर गया और वीलचेर लेकर आया, और जैसे खुदी डॉक्टर हो, खुदी डिसिजन लेकर उसने आईसीव की और उस वीलचेर को धका मार दिया जैसी वहाँ पर पहुचा तो रमेश के मोबायल पर बहुत सारे फोन कॉल्स आने लगे सब फ्लैट के लोग थे जो कॉल कर रहे थे और उसने धड़ले से कह दिया कि मैं आज काम पर नहीं आने वाला फोन को साइलेंट कर दिया और वहाँ डॉक्टर्स की टीम रेडी थी सारे के सारे टेस्ट फटाफट हुए और डॉक्टर ने कहा कि आप बहुत टाइम पे आयो इससे जादा लेट हुआ होता तो बहुत गडबड हो जाती लेकिन अब आपका ब्लॉकच निकालना होगा हमें जल्द ऑपरेशन करना होगा और जिससे पहले आपके किसी एक रिष्टदार की सिगनेचर चाहिए होगी इस फॉर्म पे मदौर साब ने पें ठमा दी रमेश के हाथों में और कहा बेता साइं कर दे और नीचे लिख दे कि मेरे कहने पर तुने ये साइं किया है मैं भी वहाँ पर साइं कर दूँगा साइंग कर दिया उसने जिच के बिना बिलकुल हिच के चाय बिना क्यों उतने में रमेश के मोबाइल पर एक और फोन आ रहा था और इस बारी मदूर साब की बीवी का फोन था रमेश कुछ देर तक सुनता रहा और फिर उसने कहा कि मेम साब आपको मेरे पैसे काटने हो काट लेना मुझे काम पे से निकालना हो निकाल देना लेकिन अभी इस वक्त अस्पताल पहुंचाईए आप सब सहाब को यहाँ पर लेकर आया हूँ उनका बहुत ही जल्द ऑपरेशन करना होगा मदूर साब मनीवन सोच रहे थे कि इस वक्त मेरी पतनी को रमेश काम पर क्यों नहीं आया और उसका पगार काटने के वचार आ रहे थे मदूर साब का ओपरेशन हो चुका था और उसके बाद की वो मोमेंट थी जब वो अस्पताल के रूम में अपने बिस्टर पर लेटे हुए थे और जैसी उनकी आँखे खुली पूरा परिवार उनका पूरा परिवार अपना सर जुकाय हुए शर्म के साथ वहीं पर खड़ा हुआ था मदूर साब ने आँख खोलते ही कहा कि मुझे रमेश से मिलना है उस मेरे बेटे के बिना मेरा जीपाना असंभव था एक मोबाल फोन जो हमें हमारे अपनों से कितना दूर लिये जा रहा है और हमें विचार भी नहीं आता तलाश है एक दरजी की जो उधड़े हुए रिष्टों की सफाई से सलाई कर दे जो गलत फैमी के छेदों को सफाई से रफू कर दे यह कहानिया जो आपको पसंद आती है रोज सुबह मेरे साथ 94.3 MyFM पर सुबह साथ बजे मुझे आपका इंतजार रहेगा सलाम दुआ वणकम प्रणाम सत्सरीयकाल केम छो सारू छे अमदवाद आखुई मारू छे आचना की ओर से